हम जिस भी situation में हैं, जो भी हमारी condition है, करोडों लोग ऐसे हैं इस दुनिया में, जिनके लिए वो एक सपना है मैं आपकी बात कर रहा हूँ, अपनी नहीं कर रहा हूँ आपकी सिचुएशन में आज आप जहां भी हो जिस भी सिचुएशन में हो करोडों लोग ऐसे हैं जो सपना देखते हैं आपकी ऐसी जिन्दगी जीनेगा और आप वो जिन्दगी जी रहे हो उनकी ड्रीम लाइफ आप जी रहे हो सुच कर के देखो अंठी यो अपर देखो लोग कैसी लाइफ कहा कहा जी हुआ है काई सकी रहे हैं इनके वस्तों कुछ नहीं इनके पास कुछ नहीं है, गंदे, वेस्ट में से निकल निकल के, जो चीजे फैक दी जाती है, महां से निकल निकल के, कूड़गान में से लोग खाना खा रहे हैं, वो भी तो इंसान ही है हमारे ऐसे यार, कौन है वो, वो कभी नहीं सोचेंगे कि मेरे को संधीर महिश्वरी बनना है, बट अगर वो कभी आपके ऐसी जिन्दगी उनको मिल जाए, दोटिंग लगे ना उनकी, उनकी बन गे ना उनकी, सोच के तेखो, तो आप फेलियर कहा है, आप तो सक्सेस्टिल हो, कोई इंसान अगर जिन्दगी में कुछ करना चाता है ना, या कुछ बनना चाता है, तो उसको जा करके ये बोलना, कि तू ये नहीं कर सकता, उसकी हिम्मत को तोड़ना, उसकी उमीद को तोड़ना, एक बहुत बड़ा पाप है, क्योंकि कई बार कुछ लोगों के पास में, सिर्फ ये उमीद होती है, और कुछ भी नहीं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ, किस कुछ भी ना कहो, कुछ भी ना करो, ये उससे भी बड़ा पाप है. आप फुटबॉल खेल रहे हो, और सामने चार प्लियर्स खड़े है, और उदर गोल कीपर भी है, अब किसी तरीके से सबसे बचते होए, यहां से, वहां से, निकल के और आपने गोल कर दिया, तो आप क्या करते थे उसके बाद? खुश हो जाते थे? खुल के सेलिबरेट कर हैं, खुल करके, यह तो हो गया बड़ी सी बड़ी चीज, छोटी से छोटी चीज, कि घर में आप बैठे हो, अपने दोस्तों के साथ में खेल रहे हो, और आपके एक दोस की निकर उतर गई, पांच मिनिट तक हसते रहते थे, बड़ों को समझ नहीं आती थे बाते, वह अगर किसी तरीके से यहां पर बैठे हो हैं, जितने भी लोग हैं, इमाजन करो, एक बार को एक hypothetical situation, आपके अंदर से डर निकल जाए, फेलियर का, डर निकल जाए, काम्याब ना होने का, तो कोई रोख सकता आपको काम्याब होने से, सोच के देखो, एक क्रिकेटर है, उसके अंदर से डर निकल जाए, आउट होने का, उसको कोई आउट कर सकता है, एक डांसर है, उसके अंदर से डर निकल जाए, हारने का, उसको कोई हरा सकता है, नहीं हरा सकता है, और वो कौन हो सकता है, सिरत एक बच्चा, और वो बच्चा हम सब के अंद फूर्ट कि दिवार निकलना है कि इमाजिनेशन जो चारों से खड़ी हुई ओखड़ी कियो है अब आते हैं उसके कि हम अपने आप को किसी और से कंपेर करते हैं या हमारी आज की जो सिचुएशन है उसको किसी और सिचुएशन से कंपेर करते हैं या अपने आप को अपने आप से ही कंपेर करते हैं यह तीन वजाएं इसके अलावब कोई चौथी वजा नहीं अगर इन तीन वजाओं को हम सम सब्सक्राइब कर देना कि हम आपके लिए मोटिवेशनर और टेक्स लाते रहते हैं